Nilanjan News में आपका स्वागत है। जीएसटी लागू होने के बाद पहले महीने में टैक्स भुगतान के रूप में सरकार के खजाने में बयानवे हजार दो सौ तिरासी करोड़ रुपए जमा हुए हैं। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आज ये जानकारी दी। जेटली ने कहा कि जीएसटी के तहत कुल पंजीकृत उनसठ लाख सत्तावन हजार करदाताओं में से अभी तक चौंसठ दशमलव चार प्रतिशत से कर प्राप्त हुआ है और सभी कर को जोड़ने के बाद ये आंकड़ा और ऊपर जाने की उम्मीद है। वित्त मंत्री ने कहा कि अभी तक चौदह हजार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए केंद्रीय जीएसटी के रूप में जुटाए गए हैं। दो हजार सात सौ बाईस करोड़ रुपए राज्य जीएसटी तथा सैंतालीस हजार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए आईजीएसटी के रूप में जुटाए गए हैं। जेटली ने कहा कि एकीकृत या आईजीएसटी के तहत बीस हजार छह सौ चौंसठ करोड़ रुपए आयात पर जुटाए गए हैं। सात हजार एक सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए अहितकर वस्तुओं पर लगाए गए उपकर के रूप में जुटाए गए हैं। उन्होंने कहा कि और अनुपालन के बाद कर संग्रहण में कुछ इजाफा होगा। वार्षिक बजट में केंद्र सरकार का जुलाई का कर राजस्व अड़तालीस हजार करोड़ रुपए और राज्यों का तिरालीस हजार करोड़ रुपए रहने का अनुमान लगाया गया था। दोनों का कुल लक्ष्य इक्यानवे हजार करोड़ रुपए था। जेटली ने कहा कि हमने इस लक्ष्य को पार कर लिया है। उन्होंने कहा, यदि मुआवजा कर को अलग भी रखा जाए तो सभी करदाताओं द्वारा रिटर्न दाखिल करने के बाद हम इस लक्ष्य को पार कर लेंगे। उन्होंने बताया कि कुल पंजीकृत उनसठ लाख सत्तावन हजार करदाताओं में से अड़तीस लाख तीन हजार ने जीएसटी रिटर्न दाखिल किया है। अभी तक बहत्तर लाख तैंतीस करदाता इस नई प्रणाली में स्थानांतरित हुए हैं। इनमें से अट्ठावन लाख तिरपन हजार ने सभी औपचारिकताएं पूरी कर ली हैं। केंद्रीय जीएसटी और इसी तरह राज्य जीएसटी दाखिल करने में देरी पर प्रतिदिन सौ रुपए का जुर्माना लगाया जा रहा है। पहला मासिक रिटर्न और जीएसटी के तहत करों में भुगतान की समय सीमा 25 अगस्त को समाप्त हो गई है। हालांकि ऐसे सभी कारोबारी जिन्होंने बदलाव की अवधि के दौरान क्रेडिट लिया है, उन्हें स्व आकलन के आधार पर 25 अगस्त तक करों का भुगतान करने पर 28 अगस्त तक रिटर्न दाखिल करने की छूट मिली थी। का स्वागत है।